मित्रों, सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में हम दो भाग कंप्लीट कर चुके हैं। ये तीसरा भाग है। सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये सीरीज यूपीटैट, सीटैट, सुपर टेट जैसी परीक्षाओं सहित तमाम परीक्षाओं के लिए बहुत बढ़िया सीरीज है। अगर आप इससे जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अगला भाग अपलोड करते हुए आपको नोटिफिकेशन मिले और आप प्रश्नों को देख सकें और इसका लाभ उठा सकें। आइए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? बहुत आसान प्रश्न है, सरदार पटेल, जिन्हें भारत का लौह पुरुष के नाम से भी जानते हैं। प्रश्न नंबर दो, भारत के उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश फातिमा बीबी थी। प्रश्न नंबर तीन, विश्व का विशालतम न्यायिक प्राधिकरण कौन है? ये इलाहाबाद हाई कोर्ट है। प्रश्न नंबर फोर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन राज्यों के राज्यपालों को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है? अनुच्छेद 213 के अधीन ये शक्ति अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन करने का प्रस्ताव पास करने की इजाज़त मिलती है? ये अनुच्छेद वन सिक्स नाइन के तहत है, एक सौ उनहत्तर के तहत। किसी विधानसभा में भारत के संविधान के अनुसार कम से कम और अधिक से अधिक कितने सदस्य हो सकते हैं? कम से कम सिक्सटी और मैक्सिमम फाइव हंड्रेड, साठ और पाँच सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश राज्य के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? ये थे पुरुषोत्तम दास टंडन, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष उत्तर प्रदेश विधानसभा के। संविधान सभा के किस भाग में पंचायत बनाने की परिकल्पना की गई है? प्रश्न नंबर आठ का आंसर है भाग नौ में। क्वेश्चन नंबर नौ, किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की अनुशंसा की थी? त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की अनुशंसा बलवंत राय मेहता समिति ने की थी। क्वेश्चन नंबर टेन है, सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कहाँ लागू की गई? तो सबसे पहले पंचायत राज व्यवस्था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर ज़िले में लागू की गई। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 343 किसकी व्याख्या करता है? ये पंचायती राज की व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ग्राम पंचायतों में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत पद आरक्षित हैं? तो ग्राम पंचायतों में महिलाओं के लिए तैंतीस परसेंट पद आरक्षित किए गए हैं। भारत में पंचायती राज स्थापित करने वाले प्रथम दो राज्य कौन कौन से थे? अभी बताया था, एक तो राजस्थान और दूसरा आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? तो ये आयु सीमा है 21 वर्ष। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, किस महासागर, सागर कहिए, किस सागर का जल सर्वाधिक खारा है? तो ये मृत सागर है जिसका जल सबसे अधिक खारा है। इसमें सबसे ज़्यादा साल्ट होते हैं। जब साल्ट ज़्यादा होंगे तो इसमें जीव जंतु नहीं होते, इसीलिए इसे मृत सागर के नाम से भी जाना जाता है। समुद्री जल का औसतन खारापन कितना होता है? ये 3.5 परसेंट होता है। विश्व का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है? एंजल जलप्रपात जो वेनेजुएला में है, ये विश्व का सबसे ऊंचा झरना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, डोवर जल संधि किसको जोड़ती है? डोवर जल संधि इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर, उत्तर सागर को जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, ग्रेनाडा द्वीप कहाँ स्थित है? तो ग्रेनाडा द्वीप कैरेबियन सागर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो सर्वाधिक वर्षा अमेजन बेसिन में होती है। विश्व में सर्वाधिक वर्षा अमेजन बेसिन में होती है। भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है बताइए? ये मेघालय में होती है, मेघालय राज्य में चेरापूंजी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 368 का संबंध किससे है?
ये संविधान संशोधन प्रक्रिया से अनुच्छेद three six eight. Question number twenty three है, संविधान का कौन सा संशोधन केंद्र तथा राज्य में मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की अधिकतम संख्या सीमित करता है? ये इक्यानवेवां संशोधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, संविधान का बावनवां संशोधन किससे संबंधित है? तो बावनवां संशोधन दल बदल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ट्वेंटी सिक्स है, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना कब की गई? योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को की गई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, भारत सरकार का मुख्य न्यायाधिकारी कौन होता है? भारत सरकार का मुख्य न्यायाधिकारी महान्यायवादी कहलाता है, महान्यायवादी होता है attorney general. Question number twenty eight है, हाथ में से मैला उठाने के कार्य को भारत में कब से प्रतिबंधित किया गया? तो ये रोजगार और शुष्क शौचालय निषेध अधिनियम के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में प्रतिबंधित किया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अपने पद पर कब तक रह सकता है? तो ये चार वर्ष या पैंसठ वर्ष या जो भी पहले हो, तब तक केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी अपने पद पर रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, भारत में संघ लोक सेवा आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? ये अनुच्छेद 315 के अंतर्गत किया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को शासकीय भाषा घोषित किया गया है? अनुच्छेद 343 के अनुसार, 343 के अनुसार। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, त्रिपुरा को कब भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? उन्नीस सौ बहत्तर में त्रिपुरा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। संविधान की आत्मा के रूप में किसे माना गया है? प्रस्तावना को। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारत में कृषि पर आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है? भारत में कृषि कर राज्य सरकारों द्वारा लगाया जा सकता है। भारत का एकमात्र राज्य जहां सामान्य सिविल कोड का प्रावधान है, ये गोवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, मानसिक विक्षिप्त भारतीय दंड संहिता के किस धारा में सन्निहित है? ये धारा 84 के अंतर्गत है। क्वेश्चन थर्टी सेवन है, सूचना का अधिकार कैसा अधिकार है? सूचना का अधिकार संवैधानिक अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ये है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल संधि कौन सी है? यह है पाक जल संधि। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है? इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणी छोर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, भारत का दक्षिणी छोर कहाँ स्थित है? ये भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। भारत का दक्षिणी छोर भूमध्य रेखा के किस तरफ स्थित है? तो ये भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। भारत ने पृथ्वी के धरातल का कितना प्रतिशत, भारत के धरातल में, भारत ने पृथ्वी के धरातल का कितना प्रतिशत हिस्सा लिया हुआ है? टू पॉइंट फोर प्रतिशत। यानी भारत का जो भूमि है वो विश्व की भूमि का टू पॉइंट फोर प्रतिशत है। भारत का विश्व में क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। यानी छह देश ऐसे हैं दुनिया में जो भारत से क्षेत्रफल में बड़े हैं, जबकि जनसंख्या के आधार पर भारत चीन के बाद आता है। दूसरा नंबर जनसंख्या के आधार पर भारत का और क्षेत्रफल के आधार पर भारत दुनिया में सातवां बड़ा देश है। पश्चिमी घाट किसे कहते हैं? पठानों का ढलान पश्चिमी घाट कहलाता है। पठारों का ढलान पश्चिमी घाट कहलाता है। पठान नहीं, ये पठार शब्द है, गलत से प्रिंट हो गया है। पठारों का ढलान पश्चिमी घाट कहलाता है। ये सह्याद्री भी कहे जाते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अन्य किस नाम से जाता, जाना जाता है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को एमराल्ड द्वीप के नाम से भी जानते हैं। शिपकीला दर्रा हिमालय की किस घाटी में स्थित है? ये सतलज घाटी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो साइलेंट वैली केरल के पालाघाट या पलक्कड़ जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, भारत का सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? कंचनजंगा पर्वत। नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है? ये सोन नदी निकलती है।
काबिनी, हेमवती और अमरावती कौन सी नदी की सहायक नदियाँ हैं? ये कावेरी नदी की सहायक नदियाँ हैं। दक्षिणी भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से कौन सा अपवाह तंत्र बनाती हैं? दक्षिण भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से वृक्षनुमा अपवाह तंत्र बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, परिक्षेत्रीय मृदा को और किस नाम से जाने जाते हैं और क्या कहते हैं? परिक्षेत्रीय मृदा को ट्रांसपोर्टेड या बहाव वाली मृदा के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, कौन सी फसल अम्लीय धरती पर सफलता से उगाई जा सकती है? खीरा को अम्लीय भूमि पर आसानी से उगाया जा सकता है। भारत में कई क्षेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाती है। मिट्टी के लाल रंग होने का मुख्य कारण क्या है? फेरिक ऑक्साइड के कारण मिट्टी लाल होती है। विनसर का जंगल भारत के किस प्रदेश में अवस्थित है? विनसर का जंगल भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। गंडक सिंचाई परियोजना किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है? गंडक सिंचाई परियोजना उत्तर प्रदेश एवं बिहार का संयुक्त प्रयास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, टिहरी बाँध परियोजना किस देश के सहयोग से पूरी की गई है? टिहरी बाँध परियोजना सोवियत रूस के सहयोग से पूरी की गई है। भाखड़ा बाँध किस नदी पर स्थित है? भाखड़ा बाँध सतलुज नदी पर स्थित है। पूसा रूबी किसकी उन्नत किस्म है? ये टमाटर की उन्नत किस्म है पूसा रूबी। और रजत क्रांति किससे संबंधित है? रजत क्रांति अंडा और चिकन उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन, पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्में है? पूसा रस, रसराज खरबूजा की उन्नत किस्म है। जावो खेती करने का तरीका किस राज्य का है? ये नागालैंड का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया था? ये पुर्तगालियों ने कराया था। सर्वप्रथम भारत में काजू पुर्तगाली लेकर के आए थे। ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ललित अमरूद की एक उत्तम किस्म है। मोनाजाइट किसका अयस्क होता है? मोनाजाइट थोरियम का अयस्क होता है। भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहा जाता है? दामोदर नदी बेसिन को भारत का रूर कहा जाता है। कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में कौन-कौन से राज्य अग्रणी हैं? हरित ऊर्जा निर्माण में महाराष्ट्र और पंजाब राज्य अग्रणी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी एट है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय इलाहाबाद में स्थित है। भारत का सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? National highway 44। भारत में राष्ट्र मार्गों को नंबर देने की योजना कब आरंभ की गई? भारत में राष्ट्र मार्गों को नए नंबर देने की योजना 2010 में प्रारंभ की गई। भारत का हिमाद्री स्टेशन कहाँ स्थित है? भारत का हिमाद्री स्टेशन आर्कटिक में स्थित है, आर्कटिक महाद्वीप में। केंद्रीय उपोष्ण उद्यान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय उपोष्ण उद्यान संस्थान लखनऊ में स्थित है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, पुलिकट झील कहाँ स्थित है? पुलिकट झील तमिलनाडु राज्य में स्थित है। चिल्का झील कहाँ है? चिल्का झील उड़ीसा राज्य में स्थित है। वुलर झील कहाँ है? ये कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, सांभर झील कहाँ स्थित है? राजस्थान में। इसे नमक बनाया जाता है। सांभर झील एक खारी झील है। फुलहर झील कहाँ स्थित है? फुलहर झील उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले के माथुर टांडा नामक स्थान पर स्थित है। गोमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो गोमती नदी का उद्गम स्थल फुलहर झील ही है। फुलहर झील से ही गोमती नदी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, भारत में सबसे बड़ी झील कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी झील बुलर झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी का प्रवाह मापने के लिए किसका उपयोग होता है? तो नदी का प्रवाह नापने के लिए क्यूमैक का प्रयोग किया जाता है। किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं, यह उद्गार किसके थे? तो यह उद्गार नेहरू जी के, पंडित जवाहरलाल नेहरू के थे। Question number 85, Mount Everest पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? बछेंद्री पाल। किस ग्रह के सबसे अधिक उपग्रह हैं? बृहस्पति ग्रह के सबसे अधिक उपग्रह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, सूर्य का दीप्तिमान आमुख जिसे हम देखते हैं क्या कहलाता है? ये प्रकाश मंडल कहलाता है। क्वेश्चन नंबर एट्टी एट है, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। सूर्य की किरणें, किरणों को पृथ्वी तक पहुँचने में लगभग कितना समय लगता है? सूर्य की किरणों को पृथ्वी तक पहुँचने में 500 सेकंड लगते हैं, जो 8.3 मिनट के लगभग बराबर होते हैं। दिन और रात कहाँ बराबर होते हैं? विषुवत रेखा पर दिन और रात बराबर होते हैं। एक डिग्री अक्षांश कितने किलोमीटर को दर्शाता है? ये एक डिग्री अक्षांश एक किलोमीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 92, एक घंटे का समय अंतर में देशांतरी अंतर क्या होता है? ये पंद्रह डिग्री होता है, यानी पंद्रह डिग्री देशांतर अंतर एक घंटे समय अंतराल के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी, उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? ये 21 जून होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कौन सा होता है? ये 21 जून होता है। यानी दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है 21 जून, उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है 21 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95, किस महाद्वीप को the land of golden fleece के नाम से जाना जाता है? ऑस्ट्रेलिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96, क्षेत्रफल के आधार पर महाद्वीपों का घटता हुआ क्रम क्या है? तो सबसे बड़ा एशिया, फिर अफ्रीका, फिर उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिणी अमेरिका, फिर अंटार्कटिका, फिर यूरोप एवं ऑस्ट्रेलिया, ये क्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97 है, विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? एंडीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रैकेंसबर्ग पर्वत किस देश में स्थित है? तो ड्रैकेंसबर्ग पर्वत दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कजाइल कुम रेगिस्तान कहाँ स्थित है? ये उज्बेकिस्तान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, दुनिया का सबसे छोटा देश कौन सा है? ये वेटिकन सिटी दुनिया का सबसे छोटा देश है। तो इस तरह से सामान्य ज्ञान महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ का भाग दो पूर्ण होता है। अगर ये सीरीज़ आपको अच्छी लगती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि अगले भाग अपलोड करने पर आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप चैनल का लाभ उठा सकें। धन्यवाद।